नमस्कार मित्रों, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। तो कन्या राशि वालों मित्रों, आपके घर में खून के नींबू छोड़ दिए हैं इस नाम के दुश्मन ने। मित्रों, ये दुश्मन आपको जिंदगी का इतना बड़ा सबक, इतना बड़ा दुख देगा कि आप कभी भी मरते दम तक नहीं भूल पाओगे। मित्रों, जानिए आखिर कौन है और क्यों आपकी घर की बर्बादी चाहता है। और मित्रों, सबसे बड़े राज की बात यह है कि यह रोज रोज तुम्हारे घर की दहलीज पर आ रहा है। यदि मित्रों आपने इसे समय रहते नहीं पहचाना और समय रहते नहीं संभले तो बहुत बड़ा अनर्थ हो जाएगा। मित्रों, आपकी जिंदगी का एक बहुत बड़ा भेद इस वीडियो में खोलेंगे। वीडियो बहुत खास होने वाली है। आपके घर में जो ग्रह कलेश हो रहे हैं मित्रों, जो बर्बादी आ रही है, हर वक्त घर का व्यक्ति रोग से जूझ रहा है, घर में धन नहीं आ रहा है, सिर्फ और सिर्फ दुख ही दुख आ रहे हैं, तो इन सब के पीछे का कारण जो है मित्रों, वह केवल इस नाम का ही दुश्मन है। अब मित्रों, आप भी नाम जानने के लिए बड़े बेताब हो रहे होंगे कि आखिर कौन है वह दुश्मन। तो मित्रों, दुश्मन का नाम तो हम आपको वीडियो के अंत में बताएंगे, लेकिन उससे पहले कुछ सावधानियां और कुछ संकेत बताएंगे मित्रों, जो यह बताते हैं कि हाँ, आखिर आपके घर में किसी ने खून के नींबू छोड़ दिए हैं। मित्रों, बहुत खास वीडियो होने वाली है। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में सात बार जय माँ काली अवश्य ही लिख दीजिएगा। माँ काली आपकी रक्षा करेगी मित्रों। आइए, क्या आपको पता है कि आखिर यह व्यक्ति आपके घर की दहलीज पर क्यों आ रहा है और मित्रों क्यों खून के नींबू छोड़ रहा है? आपकी इससे क्या दुश्मनी है? आखिर आपने इसका क्या बिगाड़ा है? तमाम बातें हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो मित्रों, क्या आपको पता है कि आपके घर के मुख्य द्वार पर जो नींबू मिर्ची है, आपने कभी उस पर नज़र डाली है? मित्रों, सबसे पहले ध्यान रखिए कि यदि आपके घर के मुख्य द्वार पर जो नींबू मिर्ची है, उस नींबू मिर्ची को कौन टांगता है? बहुत से लोग अपने हाथों से टांगते हैं, बहुत से लोग पंडित जी को बुलवाकर टंगवाते हैं। लेकिन मित्रों, आपको पता है कि किस तरह से एक नींबू, सिर्फ एक नींबू आपके घर को पूरी तरह उजाड़ कर रख सकता है। मित्रों, यदि आपके घर में कच्चा हरा, उस पर लाल कंकु या लाल खून से लथपथ नींबू दिखाई दे तो तुरंत उसे घर से बाहर फेंक दें, नहीं तो मित्रों बहुत बड़ा अनर्थ हो सकता है, क्योंकि कोई भी इंसान उस नींबू में भूत प्रेत बांध कर भी आपके घर में फेंक सकता है। इसलिए मित्रों, अक्सर आपको ध्यान रखना चाहिए कि यदि आप घर से बाहर भी जा रहे हैं और अगर रास्ते में आपको नींबू दिखाई दे तो भूल कर भी उस नींबू से मित्रों हमें किसी भी प्रकार का छुआछात नहीं रखना है। यहाँ तक कि आपकी छाया भी उस कटे हुए नींबू पर नहीं पड़नी चाहिए। मित्रों, अक्सर देखते हैं कि कुछ लोग हरा नींबू काट के घर के बाहर, चौराहे पर, रास्ते में फेंक देते हैं। तो इसके पीछे मित्रों कई बार बहुत बड़ी साजिश होती है। उस नींबू में कुछ ऐसी काली और बुरी शक्तियाँ निहित होती है जिसे देखकर मित्रों रोंगटे खड़े हो जाते हैं। अक्सर शास्त्रों में भी बताया है कि नींबू के जो टोटके होते हैं यह कोई साधारण टोटके नहीं होते हैं। अब मित्रों, यह तो था कि हमने आपको बताया है सावधानियां, लेकिन अब जान लें कि आखिर कौन इंसान है जिसने आपके घर के ऊपर साधारण नींबू नहीं बल्कि खून के नींबू छोड़े हैं। जी हाँ मित्रों, अक्सर आपके घर में कई बार देखा होगा आपने कि कुछ लोग आपसे जलते हैं, जलन की भावना रखते हैं, आपकी तरक्की उनसे नहीं देखी जाती है। वे आपके ऊपर हर वक्त जादू टोना टोटका क्रियाएं आदि करते रहते हैं। लेकिन क्या आपको पता है कि ये जो आपसे जलने वाले लोग हैं, ये कोई भी हो सकते हैं, आपके मित्र में से हो सकते हैं, आपके घर परिवार में से हो सकते हैं, सहकर्मियों के रूप में हो सकते हैं और सहपाठी के रूप में हो सकते हैं। मित्रों, आज के इस कलयुग युग में ऐसा हो गया है कि अपनों की तरक्की अपनों से ही नहीं देखी जाती है। जहां आप एक कदम आगे बढ़ेंगे, अपने ही मित्रों टांग खींचने दौड़ कर आएंगे। तो हो सकता है कि आपके घर पे जो नींबू छोड़ा है वह इसी इंसान ने छोड़ा हो। मित्रों, कई बार किसी इंसान की नीयत भी बहुत मायने रखती है। आप जिसके साथ रह रहे हैं, उठ रहे हैं, बैठ रहे हैं, उसे जानना, उसकी नीयत को जानना कभी-कभी हमारे लिए बहुत ज़रूरी हो जाता है। अब गुरुजी बताते हैं मित्रों कि किसी की नीयत का अंदाज़ा सिर्फ उसे देखकर नहीं लगाया जा सकता है। मित्रों, आपने अपने जीवन काल में कई बार यह एहसास ज़रूर किया होगा कि जिसके साथ आप रहते हैं, घूमते हैं, खाते हैं, पीते हैं, कई बार उसी के मन में कभी-कभी द्वेष की भावना उत्पन्न हो जाती है। कभी-कभी अचानक से बोलचाल बंद हो जाती है, कभी अचानक से किसी बात को लेकर मन मुटाव हो जाता है। तो क्या आपको पता है कि आपका इतना घनिष्ठ व्यक्ति आपसे इस तरह का बर्ताव क्यों करेगा? मित्रों, क्योंकि मनसा साफ जाहिर होती है कि इस व्यक्ति से आपकी तरक्की नहीं देखी जाती है, आपका सुख नहीं देखा जाता है। मित्रों, कई बार ये व्यक्ति हमारे ऊपर तो ठीक है, कभी-कभी हमारे घर के ऊपर भी नज़र रखने लगते हैं और घर की खुशियों के साथ-साथ हमारी खुशियों पर भी नज़र लगाते हैं। आपने भी मित्रों कई बार देखा होगा कि इस जीवन में बहुत से लोग आते हैं, कुछ जुड़ जाते हैं, कुछ चले जाते हैं, लेकिन कई बार यह जो जाने वाले लोग रहते हैं, यही हमारी ज़िंदगी का बड़ा सबक बनकर जाते हैं। जी हाँ, अक्सर कुछ लोग हमारी ज़िंदगी में आते हैं और हमें यह एहसास दिलाते हैं कि कभी भी अपने अपने नहीं होते हैं, क्योंकि आपके घर में जिस व्यक्ति ने मित्रों खून का नींबू छोड़ा है, उस व्यक्ति का नाम जानकर आप हैरान रह जाएंगे। आपको अपनी आंखों पर विश्वास नहीं होगा। मित्रों, यह व्यक्ति वह है जो आपके ऊपर जल्दी क्रोध करता है।
आपके प्रति मन में द्वेष की, बदले की भावना रखता है, आपके पीठ पीछे आपकी बुराई करता है और मुंह पर सिर्फ और सिर्फ मीठा बोलता है। तो आप भी जान लीजिए मित्रों कि ऐसा व्यक्ति कौन है और कुछ भी नहीं करना है आपको, सिर्फ इस व्यक्ति से दूर हो जाना है। तो अब वीडियो की समाप्ति जो है यहीं पर होती है। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक अवश्य ही कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में मित्रों जय माँ काली अवश्य ही लिख दीजिएगा और दैनिक राशिफल। और यदि आप चाहते हैं कि रोजाना आपको ऐसी ज्ञानवर्धक वीडियो और सावधान वर्धक वीडियो की प्राप्ति हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे अभी जुड़।